Photoshop के अंदर बहुत सारे fire effect दिये गए है जैसे कि यहाँ पे मैं नया layer create करना हूँ उसके बाद pen tool या curvature tool से आप selection कर सकते हो इस type का मैंने यह path बनाया है उसके बाद यहाँ पे filter में जाना है और यहाँ पे render करके option है जिसके अंदर flame करके option है यहाँ पे बहुत सारे preset दिये गए है जैसे कि यहाँ पे multiple पे click करूँगा one पे click करूँगा तो one flame हो जाएगा आपको जैसा भी setting चीए आप यहाँ से parameter को change कर सकते हो यह होने के बाद यहाँ पे ok पे press करना है उसके बाद यहाँ से आपको screen mode करना है उसके बाद control T से इसको modification कर सकते हो आपको कैसा करना है तो thank you for watching ऐसे ही वीडियो के लिए S4 Reddit को follow करो और happy holding